नमस्कार आप देख रहे हैं लाइफ सिटीज और मैं हूँ आपके साथ साहवली तीन तलाक अब वजूद में है ये कानून बन चुका है और एक बड़ा मामला सामने आया है बिहार की राधानी पटना से दरसल पटना के पिरबहोर थाना में एक केस आया तीन तलाक से जुड़ा हुआ जहां पर पतनी ने आरोप लगाया कि उसको प्रतारित किया जा रहा है पिछले एक साल से 2016 में इनके शादी हुई थी लड़का पटना के अजीमबाद इलाके के रहने वाला है एक्स एरफोस का जवान भी है वो और आपको बता दें कि लड़की की तरफ से ये कहा जा रहा है कि उसको फसाने की कोशिश की जा रही है इस मामले में सबसे पहले आप लड़की का बया में रहती हूँ वहां ने के आया और धक्का दे के बोले कि तीन तलाक एक सांस पर बोल गए और बोलते हैं कि तुछ नहीं कर पाएगी मेरा और वो निकल गए वहां से तो आपने सुन लिया लड़की साफ तोर पर कहरी कि उसको मारा पीटा जाता था फ्लैट खरिदने के नाम पर पैसे की डिमांड की जाती थी और उसके बाद इस तरह का मामला सामने आया कि उसको तीन तलाक दे दिया गया और अब जो है कि आप सुनिए कि लड़का किस तरह यह कह रहा है कि मैंने ऐसा कुछ नहीं किया उनके भाईयों के द्वारा मुझे फसाने की साजिश है लड़की का ही बयान सुना आपने और लड़की का ही बयान सुना दोनों एक दूसरे पर आरोप लगा रहे हैं लड़का कह रहा है कि मुझे फसाने के साजिश है वही लड़की के तरफ से साफ तोर पर कहना है कि मुझे साल हो गए प्रताड़ना झेलते हुए और जब बरद नहीं हुआ तो मैंने इस तरह का कोई कदम उठाया है मुझे तीन तलाग दिया गया है इस मामले में पिर बहुर थाना के इंस्पेक्टर क्या कह रहे है सुनिया आप करीमगज गया की रहने वाली एक लेड़ी है निशात इमाम जिनोंने अपने पती पर आरोप लगाया है कि वो एक सांस में तीन तलाग उनको दे गिये हैं पर तमान में वो अपनी वहन के आहां रमणा रोल थाना तीर बहुर में आई होई थी उनके बिजांच पर कांड मामला अनुसंधान का है जांच हो रही है फिलहाल लड़का गिरफ्तार हो चुका है पुलिस के हिरासत में है आगे क्या कुछ अपडेट आता है हम आपको वो भी देंगे आप हमारे साथ बने रहे हैं हमारे यूटूब चैनल को सब्सक्राइब करिए फेस्बूक पेज को लाइक करिए और विस्तार से खबरों को पढ़ने के लाइफ सिटेज जॉट इन पर जाएं धन्यवाद